हलो वेलकम टू अभी मन्यू आइस मैंने में जाय में सुसेन और आज हमारे साथ हैं प्रिया जिन्होंने स्क्राइब में अपना रैंक को सिक्यूर किया है फाइब रैंक आया है इनका और इनकी जो पोस्ट मिली है डीएसपी की पोस्ट मिली है तो आज इनसे हम जाएंगे कि कि जो जर्नी रही हिए एक स्टुडेंट से एक ऑफिसर बनने की वोकि स्टैबस रही है और इनकी क्या स्टाइजी रही पिपेशन के दोरान कि स्टैबस से इन्हों ने प्वेशन बनाए रखा कितने दिनों से प्यपेशन और इनके लाइफ में क्या-क्या घटणा-घटी और आपने आपको बैलन्स की स्टाइप से रख़ा, प्रिलिम्स की स्टेप शींस किस टैप सी करी, इसके साथ साथ मैन्स की किस टैप सी किया, आप सब्सक्रे समय किस टैप से बिएब काइबwordsBeauty Lorwe और हमारे यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत है और पुरा अभी मन्यों टीम के तरप से थैंक्यू सर्थ प्रिया आप अपने बारे में बताए कि आप कहां से बिलॉंग करते हो आपके एजुकेशन कौलिफिकेशन क्या है मैं हर्याना के सोनी पर डिस्टिक से बिलॉंग करती हूं और मैंने सोनी पच्छे ही मेरी स्कूलिंग 12 सब कम्प्लीट करी है बिटल एंजल स्कूल से उसके बाद मैंने मिरांडा हाउस कॉलेज चैलि उनिवर्स्टि से फिजिक्स ओनर्स किया है और उसके बाद मैंने तैयारी स्टार्ट कर दी तो मैं सिर्फ क्राजवेट हूं फिजिक्स में मेरा ऑप्शनल भी फिजिक्स ही है हां सबसेESE पहले आपने किसको बताया था अपना उनकी उनकी जो उनका जो रियक्शन था वो किस टाइब से था तो मैंने अपने बारे में बताइए कि जिसे आपने पिलिम्स के रादी करी उसके बाद भी में इसके रादी करी यह आपकी जो जर्नी रही है वो कितने दिनों से आपी पेशन कर रहे थे जो कि हमारा और और अगुस्ट में और अगुस्ट वेंटी ट्वेंटी में एक्जाम होए थे तो मैंने पूरी सीरिस प्रेशन जैन 2021 से स्टार्ट करी तो मैं डेली शिफ्ट हुई और इससे तब से आप बिन प्रिपेरिंग मैं अ और होप प्रिलीस में सब कुछ ठीक हो गया तो मैंने दोनों दिये तो मेरा हर्याना का प्रिलिम्स नहीं हो आथा मेरा यूप्याटी का हो गया था फिर मैंने सेकंड टाइम दिया ये वाला तो इस बार मेरी पीनों स्टेज हो गई तो जिसे कि आपने यूप्याश्ट के भ साथ अपीपेशन में कितना फाइदा मिला अपको स्टेज के लिए मुझे तो मेरे परसनल एक्पिरेंस से पूरा ही फाइदा मिला क्यूंकि मैंने बहुत ही कम चीजे हैं जो अलग करी है यूप्याश्ट और स्टेज में क्यूंकि तर प्रिलिम्स में मिजॉरिटी अब जि तो उसके अलावा इसकी अगा ह पर्टिकुलर प्रिलिम्स के लिए आपने यिूप्य Cantonese की त्यारि मूशित्हीं कि अपने क्या प्रिलिम्स में हट्कि लिए एग सर्फ हिस्ट्री में भी जैसे वैसे मैंने तमिलाड़ो की जो टेक्सबुक हैं को मैंने रीड करक्ते हैं एंशन और मेडियल के लिए बचरत थोड़ा सा जो हरयाना में है तादा हिस्ट्री कूछ से थोड़ी कर ली कि इसबार क्योंकि लास टाइम भी थोड़े नहीं नुक्लेते तो से लिवसेंट में फैक्ट्वल इंफ्रमेशन काफी है वो हिस्ट्री में हेल्प करती है था कर एंशिंट और मेडियल में मॉडर्ण के लिए स्पेक्ट्रम और बहुत बल्की है तो से यह जो थोड़ा सा फैक्ट्वल चीजें याद करने का पॉर्शन व ने बताये कि थोड़ा साथ ताफ लेवल का आता है हां सर जादा टाइम नहीं दिया था क्योंकि मुश्किल है वो पूरी बुक को मेमराइज करना या पूरा हर्याना की हर्चीज को लर्न करना तो मैंने ऐसे किया कि जो इजी टॉपिक्स हैं कि अगर बहुत ही इजी इजी सारा कर लिया वाकी फ़ड़ा फड़ा रीड कर लिया जिसना ताइम मिला की जो लो हैंगिंग इजी मिस्टना हो मुश्किल में तो सब से सभी के लिए मुश्किल होगा तो सर दो तिन बार बुक की रीडिंग कर ली एक गंटा थे लिया लास्ट के 15-20 देज और उसी बंट मिला फुरा तोटल में तुसर में मैंने हंदी इंगिलिश में फोपर्शनल को फोपस किया ज्यादा ज्यादा जिसर जी आस बहुत वास्त है आप पूरा कंप्प्ली चर भी नहीं पाहोगे तो सर मैंने हंदी प़ुर थान दिया क्रूब कि सद्थ के बादे हम लिए ह कि पिछली बार तो बच्चे एल भी होगे थे तर हिंदी में तो मैंने उसको कि फेल नहीं हो ना थीस हिंदी में तो हिंदी पे ध्यान दिया तो आपको अप्सब्जेक्स था यह बहुत कम लोग रखते हैं लेकिन फिजिक्स ने लिए तो इसलिए था कि मैं ग्राजूएट हूं तो मुझे लगा कि कोई वाफ्शन सब्जेक्स आप लेते हो तो वह मांस्टर्स तक की डेप्स का आपको करना पड़ता है तो मुझे लगा मैं किसी और का सब्जेक्स इस इंसान ने पास्ट्य साल उसको दिये है मैंने नहीं दिये तो मैं कैसे कंपीट करूँगी तो मैंने सिफ फिजिक्स ले लिय प्रभू एक जो बनता है तो में टाइम लगता है बहुत लेंदी भी हो जाता है तो लर्न करना है नुमेरिकल करने है तो सर उसमें मुझे अल्मुस्ट थी यर्स लगी जब मैंने यूपीसी का फर्स अटेंप्स टिया था 2022 में तब मेरे हिसाब से मैंने फिसिक्स कर दी थी सर जब पेपर दिया थो पता चला कुछ भी नहीं किया तो वे इक स्क्राटजी भी होती है करने की इसको बाट जस्ट दूइंग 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 तो जो की बहुत ही घराब स्कूर है किसी भी औप्शनल में तो तर फिर मैंने मैं बैटी और मैंने देखा कि क्या करना ह जब दूद आप जोड़ना है इसको चौड़ना है इसको चौटीनु करना है कैसा भी पॉइंट था कि शायर नहीं होगा क्योंकि जर दो साल को अर्रेडी आप करी रही रही हो पर सर एक वो होती है अंदर गट कि इसी को कर लो चौन तो सच कर लिया मैंने आजबन कर गी तो वहान मेरा थोड़ा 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 मैथ कि चेन डियेश नहीं तो इस वज्ज़ते सेंकंट एमटस्री रहा नहीं होगा इस बार इस एक महिने में नहीं सोचा कि ठीक को क्य थोड़ा से मेरा बेस थोड़ा थीक हो गया था तो ज्यादा मेंको तुए टाइम नहीं लगा मैंने एक महिने में 85% चीज़े कवर कर ली और वो पेपर में वर्क भी करी तो लग भी होता है जो आप करके जाए जाता है तो बहुत वास्त हैं तो सबसे फर्स मैं मानती हूं कि वो दिन होता है आपका तो भी आपका दिन नेक्स चलता है तो सब लग भी थोड़ा पेवर किय और फिजिक्स में अच्छे मांक्स आगए तो सर वो और चीजों का जो था थोड़ा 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 कम पंपन्सेट भी हो गया अच्छली देखे फिजिक्स का अगर हम लोग बात करें दोनों लगभा एक जैसा ही है अब इसमें क्या होता है कि ज्यादा तो टाइम अप तो टाइम मेनेजमेंट पिड कैसे कि आपने कि कितना टाइम आप फिजिक्स को देते थे और जनल स्टड़ी को किना टाइम देखे तो होई नहीं पाता है तो भी ओनेस्ट इन ऐसा मतलब कोई प्रो तो नहीं हुई मैं कि इसना अच्छा मैनेज कर लिया नहीं किया तर कोश तो है आपका उक्वाम नहीं करेगा तो सर हिंदी को भी मैंने तो लिटरली टांसलेशन होती है जो वही प्रैक्टिस किये क्योंकि सर हिंदी मेरी काफी वी पोच चुगी थी इसना गया तक करे तो हिंदी में मेरा टाइम जा रहा था तो तो जी एस तो मैंने बहुती कम जादे लिखने पड़ते हैं जादे लिखने पड़ते हैं हम लोगों को खास करके मैं भी B.S.C किया हूँ तो हम लोगों को आदत होती है फैक्ट्वल लिखने की तो उसको कैसे मैनेज किया कि आंसर राइटिंग को फिर हुमैनेटी वाले सब्जेट से वरेगी कि अच्छी आंसर राइटिंग मेरी मेरे साब ते अवरेज हैं क्योंकि इसनी अच्छी आंसर राइटिंग मेरी स्वी है नहीं है क्योंकि जादा मैंने प्रैक्टिस करी नहीं है वही कल्पृत है हटीप का तो ठोड़ा ही किया है आंसर करें इस्ट्रॉक्टर होता है इंट्रॉडक्शन है फिर अगर तैन माक्स का है तो मैं कोशिश कर तो दो पार्ट्स में हम डिवाइड कर दें मैं ताकि पांच पुछिछा है ता कि पांच पॉइंट एक हैडिंग के और हर पेज पर एक हैडिंग और इसके पांच पॉइंट और सर ऐसे मैं कोशिश करती थी ज्यादा तो नहीं मतलब मैं प्रो हूं पर मेरी वो कोशिश है कि जैसे अगर आप एक पॉइंट लिख रहे हो कोई भी क्वेश्चिन आपने हैडिंग बनाई कुछ है कि करॉप्शन क भी है जो पॉष्ट वह एक बार सकता यह मेरे आइडिया जी हैं तो मैं दज्यादा इंप्लिमेंट कर ले चांस मिला नहीं है पर यह जो भी मैंने तीन में लिखिए दो उसको डिवाइड करना है और पांच-बाइड को में लिखते हूं उसको पॉइंट में लिखना है यही कोशिश होते हैं कि जितने मैक्सिमूल क्वेस्टिन्स में यह से हो जाए तो इस ट्रक्चर को मेंटेन करना है और अगर हम बात करें इंटर्वी पीपेशिंग की होता ही है और इस बार तो यह था कि उपेशिंग का प्रिलिम्स पी बिलकुल साथ में ही था मेरा 13 को इंटर्व्यू था और 16 को प्रिलिम्स था तो इस बार थोड़ी और सिट्वेशन अटाप हो गई ही तो मैंने इंटर्व्यू के लिए तिर्फ दोई चीजे पड़ी है ए कि पिछे लास्टाइम क्या हुआ है क्या चैलेंजिस है उससे सब मुझे थोड़ा आइडिया हुए मैं अपने नोट पना लिए बाकिसर जो अपने बारे में होता है सेल्स जो अपना हम इंटर्ड़क्शन देते हैं उसमें जो चीजे थी जिसे मेरा ग्रडवेशन का था मे बाकिसर इस जिए मैंने मोग इंटर्व्यू लगाए दो तीन पहले जुकि सर्ण भोला ही होता है सब भोली नहीं किसे से अपने लिए एक मैने आपकी तीम के साथ भी लगाया था क्या कग अज़ था मेरा वह फुर्स एमोग इंटर्व्यू था साथ मेरा बान-to-on session तो सर् जो में कोई दर था कि मैं बोल भी पाऊंगी, मैं चेसे सर ही भी होता है कि सेंटन्स पोमेशन, आप घबरा रहे हो, आप बीच विच में फंबल कर रहे हो, तो सर के साथ कमफर्टिबल फील हुआ मुझे, और थोड़ा एक मोटिवेशन भी आया कि थीक थीक बोल रहे हो, चल कर लेते हैं, तो इस पर थोड़ा ही काम हो पाया, थोड़ा ही टाइम था, और दे दिया इंटर्वेशन, और अगर हम बात करें कि कोई ऐसा इंसिएंट जो आपने इंटर्विव पैनल में अप गये थे, उस टाइम कोई ऐसा इंसिएंट जो आप हम लोगों से शेर करना चा अटमेर इंट्रड़क्शन से पता तल गई थी, तो सारे मेंबर से मुझे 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 थे मिजरिटी थे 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 क्वेसिक प्शिक क्वेशन पुचे जिसमें मै बहुत अची नहीं थी, क्यूंकि सरुर ने डैपे क्वेसिन किया और जो बने इतना सारा पढ़ाई करी और सुछस gidercel ही कुछ एक पछोने या पछो प्चिक के बारे नहीं पुछा थी प्षी तेकर इस थी डुछी किस्की कि पूचान से अलावा हर्याना चाने से जंयुच कोचा या छुछम किषिक था हा था तो पाफिभी सौरी वाला इंटर्वी था, काफी बार मुझे बोला पड़ा, तो सर अपितु समेशन थी, तो पर फेर वही है कि पुलाइटी मैं जो मुझे समझ आया, मैंने था उन्हें वहीं बता दिया, तो सर अइसा ही इंटर्वी। था इंटर्वी। था बहुत अच्छ मैं भी ऐसे ही सोच के गई थी कि बुच्छे भी वही सब पुछेंगे जो मुझे आता है थोड़ा से ट्रीकी होगी इसी सिट्वेशन जब वो फिजिक्स की तरफ लाइन जादा कर गए और और रियाना या जनल सेडी उधर का थोड़ा फोकेस कम था तो जैसे थोड़ा एवरेज एक्पिरिंस था पर सर में मेरा पर्स इंटर्व्यू था अभी तक का चार साल में जर्नी का सरा इंजॉइड इस बहुत अच्छी बात है सबसे पहले तो सेलेक्शन हो गया रैंक भी बह को पा रहे हैं ठीक है तो उनके लिए अगर कोई आप मैसेज देना चाहो तो क्या दो लिए मेरी भी सिट्वेशन उनी जैसी थी थोड़े टाइम पहले आप कर रहे हो और रिजर्स नहीं आ रहे हैं तो उसका यह भी होता है कि शायद होगा भी कि आप गलत डिरेक्शन में यहाँ था भी कुछ नहीं है तो यह थौट्स आते हैं और आएंगे जब तक ही आपका इलेक्शन नहीं हो जाता है तो जिसको भी आ रहे हैं तो इस वेरी नॉर्म ठीक है लेस दोस खॉर्ट्स अम लेकिन फिर भी आपको कर्ते रहना है जितना भी आप से होता है जब एकर कि हर दिन आपको बारा गंटे ही पढ़ना है आपके साथ में लाइबरी में कोई रोज बारा गंटे पढ़ रहा है आप इतना नहीं कर पा रहे हो तो डू नॉट कंपेर यॉरसल इस ओके तक गुड देज बाद देज होते हैं और जैसे जैसे तैयारी में समय बढ़ता है तो होड़ी थोड़ी मोटिवेशन कम होती ही चली जाती है मेरे साथ भी था सुरू में जब तक एक भी अटेम्ट नी था तो मैं ज्यादा गंटे पढ़ाती थी क्यूंकि कोई बैगेज नहीं था कोई कंपैरेशल नहीं था कोई पीछे का लॉस नहीं था अभी तक की लाइस की की अट है कि शायद को सब बोलते हैं कि आहीं आप अच्छे हो, आप लॉडरी हो wr u जूट तो नहीं तो नहीं बोल रहे ह। या तो यह नॉर्मल है लेकिन सर मेरा यह मानना है कि अगर आप कर रहे हो अपना काम, कम को हो रहा है जादा हो रहा है इसो के, पर आप रोज कुछ ना कुछ एक कोशिश तो कर रहे हो, तो एक दिन सब कुछ ठीक हो जाएगा, तो में को बिलकुल एक्सपेक्टेज नी था कि म जाना का पॉम्पिल किया था, बिना किसी एक्सपेक्टेशन के कि यह होगा, नहीं होगा, मुझे यह था कर रहे हैं, तो आगया पर ट्राइ करते हैं, और शार हो गया और बहुत अच्छा हो गया, तो जिसको भी यह लग रहे है कि कोई रस्ता नहीं है, तो डार्स ऐसा बि रहे हो जो और लिगा, और यह लो गए, फेदी यह कुछ सब हो महींलती है, और सब पर नौल इसाथ बढ़ जाती है, और सlä लग है जो मेरे साफ पे बहुत जादे एंक रोल फ्ले करता है, यह क है जा के लिए जो वो करके गए वो नहीं आया इसका मिलब यह नहीं है कि उसमें कम पढ़ाई गरी लग लग तो बहुत इंपोर्टन है और सर इंटर्व्यू में भी जते मेरा इंटर्व्यू काफी खराब हुआ था मुझे लगा था कि कभी वो लोईस्ट मार्स का बार मैं सेट ना आप मानते हो कि आप कर रहे हो वो एक दिन देखेंगे आपकी तरफ तरफ सर फेथ और ऑप्तिमिजम और चितना हो पा रहा है कंपेर मत करो किसी से क्योंकि सबकी सिच्वेशन अलग है आप अपना देखो कि आपके आपके ओपर क्या बैगेज है क्या रिस्पोंसिबिलिट अपने अपना कीमती वक्त हमें दिया इसके लिए और आपने जो वैलुबल अपना सब कुछ अपना जड़नी जो बताया आपने उसे आई होप बचे जो भी सुनेंगे वो मोटिवेट भी होएंगे और बहुत कुछ सीखने को भी है इसमें तो सबसे पहले तो फिर से एक बार कॉंग्राचुलेशन आपके हमारे पूरे अभी मन्यों टीम के तरफ से थैंक यू हमें टाइम देने के लिए थैंक यू हमें टाइम देने के लिए थैंक यू सुन आपके